सब्सक्राइब करो Vehicle Guru चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें सभी लेटेस्ट video जानने के लिए। नमस्कार दोस्तों, अपने चैनल में दोबारा तो आपका स्वागत है। आज हम जो एक इंडियन company Preet tractor हैं, जो Preet tractors, उसके कुछ मॉडल्स जो लगभग अब तक आए हैं, उनकी मोटी मोटी सी जो मतलब इंजन सीसी है, एचपी है, गियर्स के बारे में थोड़ा बहुत सभी के बारे में थोड़ा थोड़ा करके बताना चाहेंगे। तो Preet tractor company वो कौन सी मॉडल कहाँ तक की मॉडल बना रही है, फ़िलहाल तक के बता रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले बात करें छोटे tractor से चलें आप, तो सबसे पहले पैंतीस उनचास tractor ये company का है, जो तीन सिलेंडर tractor है। इसमें सत्ताईस सौ इक्यासी सीसी का इसके अंदर इंजन है। पैंतीस एच पी में tractor है भाई। इसके गियर आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स गियर, ठीक है। दूसरा हम बात करा इसके पैंतालीस उनचास 2wd tractor, मतलब टू व्हील ड्राइव, और ये tractor फोर व्हील ड्राइव में भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। सेम फीचर सेम सिस्टम, सिर्फ फोर व्हील ड्राइव हो जाएगा। इसमें भी आपको तीन सिलेंडर मिलेंगे। इसकी इंजन की सीसी को थोड़ा बढ़ा दिया गया है, अट्ठाईस सौ बानवे सीसी का इसका इंजन है। पैंतालीस एचपी का ये tractor है। इसके गियर बॉक्स की बात करा तो आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स गियर इसके अंदर दिए हुए हैं, ठीक है। और बात करें आप आगे चला तो दूसरे tractor के बारे में बात करेंगे तो मैं आपको एक बार हाँ gear box four four W D जो पैंतालीस एच पी वाला उसमें भी सेम गियर बॉक्स है जो आठ फॉरवर्ड दो। हम बात करा Preet tractor जो नौ सौ पचपन tractor है, 2wd और 4wd दोनों ही वेरिएंट में आप इसको ले सकते हैं, टू व्हील ड्राइव भी और फोर व्हील ड्राइव भी, ठीक है। यो tractor तीन सिलेंडर tractor है, डी आई इंजन है इसका, ठीक है। और इसके इंजन सीसी तीन हज़ार छियासठ सीसी का इसके अंदर इंजन दिया हुआ है। बढ़िया इंजन है, बड़ा इंजन है। ये tractor पचपन एच पी का tractor है, काफ़ी tractor है। सोलह के टायर में मिलता है और चौदह के टायर में भी आपको मिल जाता है। ये काफ़ी बढ़िया है। इसके गियर बॉक्स वही शायद सेम है, आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स गियर के साथ ये आता है। आप इस tractor को फोर व्हील ड्राइव में भी आप इसको ले सकते हैं। आपका मन करे तो आप इसको फोर व्हील ड्राइव में भी आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें Preet साठ उनचास, ये tractor साठ एचपी में है, इसकी एचपी बढ़ा दी गई तो इसके इंजन को बढ़ाकर चार सिलेंडर में और डीआई इंजन इसका बनाया है, ठीक है। साठ एचपी का ये tractor है। ये फोर व्हील ड्राइव और टू व्हील ड्राइव दोनों वेरिएंट में आपको मिल जाएगा। इसका इंजन चार हज़ार सतासी सीसी का इसका इंजन दिया हुआ, पूरा हैवी इंजन है, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देता है ये। साठ एचपी में ये tractor है। गियर बॉक्स की बात करा, आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स गियर बॉक्स के साथ ये आ रहा है, ठीक है। काफ़ी कंपटीशन में भी चलता है tractor, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देता है साठ एचपी के अंदर, ठीक है। और इसका अगर मैं गियर बॉक्स की बात करूं तो इसके गियर बॉक्स अगर आप फोर व्हील ड्राइव में लेते हैं तो बारह फॉरवर्ड बारह रिवर्स के साथ ये आता है आपको, ठीक है। इसके अंदर फोर व्हील ड्राइव में हाई लो मीडियम भी दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। आगे बात करें आप बड़े tractor के बारे में बात करें, अगला मॉडल इसका पैंसठ उनचास tractor है, चार सिलेंडर tractor है ये, डीआई इंजन इसके अंदर दिया हुआ है। जो साठ उनचास के अंदर है वही सेम इतने ही सीसी का इंजन इसके अंदर दिया हुआ है, लेकिन इसमें पिचहत्तर एचपी में tractor है, टर्बो साथ में आती है इसके अंदर। और इस ये टू व्हील ड्राइव में भी फोर बारह फॉरवर्ड और बारह रिवर्स गियर बॉक्स के साथ है, और फोर व्हील ड्राइव में भी सेम ही फीचर ये आता है, ठीक है। आगे बात करा इसके सबसे बड़े मॉडल की, तो ये tractor पिचहत्तर उनचास tractor है, पिचहत्तर एचपी में है, लेकिन इसके अंदर बढ़िया turbocharge company fitted with intercooler, काफ़ी अच्छी फैसिलिटी के साथ, जिससे इंजन बिल्कुल गर्म ना हो। चार सिलेंडर ये tractor है, इसका चार हज़ार सत्तासी सीसी का, ठीक है, इंजन इसके अंदर दिया हुआ है, पिचहत्तर एचपी में है, और गियर बॉक्स बारह फॉरवर्ड बारह रिवर्स के साथ। और ये tractor आप फोर व्हील ड्राइव में भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। दोनों फोर व्हील ड्राइव में भी सेम ही फीचर है, सभी सिस्टम वही का वही है, ठीक है। काफ़ी अच्छे जो है tractor company ने दिए हैं, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देते हैं tractor इसके, लेकिन इसकी मार्केट जो है कम नहीं कह सकते, लेकिन और जो मॉडल्स हैं और जो कंपनीज़ हैं उनके हिसाब से इसकी थोड़ी कम है, ठीक है। तो काफ़ी।
एक ये जो है नब्बे उनचास tractor भी है प्रीत, फोर व्हील और टू व्हील दोनों ही वेरिएंट वहाँ पर मिल जाएगा। काफ़ी पावरफुल tractor है, ठीक है। भी अच्छे tractor इसमें आपको मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको पैंतीस एच पी से पिचहत्तर एच पी तक के tractor आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, जो फोर व्हील ड्राइव और टू व्हील ड्राइव दोनों वेरिएंट में आपको मिल जाएंगे। सिर्फ पैंतीस एच पी tractor को छोड़कर बाकी सभी वेरिएंट आपको फोर व्हील और टू व्हील ड्राइव में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर video आपको अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और कोई भी किसी भी tractor के बारे में, किसी भी company के बारे में अगर आपको कुछ मतलब जानकारी देनी हो या उसके बारे में उस video के लिए कहना हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, उसकी video मैं बहुत जल्द आपके सामने लेकर आऊँगा। तो video अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और channel पर अगर आप नए हैं तो subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं अच्छी अच्छी video आपके सामने लेकर आता रहता हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका video देखने के लिए।